फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे famous English author Graham Greene की एक बहुत ही पॉपुलर नॉवेल के बारे में, जिसका नाम है the heart of the matter. इसे 1948 में पब्लिश किया गया था। ये बुक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रही है और इसे 1948 में James Tait Black memorial prize भी दिया गया है। साथ ही मॉडर्न लाइब्रेरी और टाइम, इन दोनों के ही तरफ से जो ट्वेंटियथ सेंचुरी की बेस्ट हंड्रेड नॉवेल्स हैं, उन दोनों की लिस्ट में ये नॉवेल शामिल थी। तो आप समझ सकते हैं कितनी पॉपुलर नॉवेल रही है ये, और इसलिए इसे कई सारे कॉलेजेस में प्रिस्क्राइब किया जाता है। इस नॉवेल में एक पुलिस ऑफिसर हेनरी स्कोबी की लाइफ स्टोरी को बताया जाता है। ये जो स्कोबी है ये एक कैथलिक है और इसलिए चर्च के रूल्स इसे फॉलो करने पड़ते हैं, लेकिन अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में ये कुछ ऐसे काम करता है जिससे ये रूल्स टूट जाते हैं और इसका इसकी लाइफ पर, इसके थॉट्स पर और इसकी मेंटल स्टेट पर, इन सब पर बहुत असर पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें हम समझेंगे जब हम इस नॉवेल को और उसकी स्टोरी को समझेंगे। अब फ्रेंड्स, अगर बात करें राइटर की तो Graham Greene का पूरा नाम था हेनरी Graham Greene. उनका जन्म हुआ था सेकेंड अक्टूबर 1904 में और उनकी डेथ हुई थी थर्ड अप्रैल 1991 में। वो एक इंग्लिश राइटर और जर्नलिस्ट भी रह चुके हैं। साथ ही 1966 और 1967 दोनों ही साल वो नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर के लिए शॉर्टलिस्ट भी हुए, लेकिन उन्हें ये अवार्ड मिला नहीं। साथ ही उनकी फेमस वर्क्स में the ministry of fear, the heart of the matter, our man in Havana, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस नॉवेल की स्टोरी को समझते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की जो सेटिंग है वो वेस्टर्न कोस्ट ऑफ अफ्रीका वहाँ पर रखी गई है और सेकेंड वर्ल्ड वॉर का समय रहा है। अब यहाँ एक पुलिस ऑफिसर रहते हैं जिनका नाम है मेजर हेनरी स्कूबी। वो यहाँ पर रहते हैं, उनकी ड्यूटी यहाँ पर है और उनके साथ रहती है उनकी वाइफ जिसका नाम है लुइस। अब ये जो लुइस है ये एक इंटेलेक्चुअल वुमेन है, यानी इसे लिटरेचर और पोइट्री बहुत पसंद है और स्कूबी जो है वो बहुत ही सीधा साधा सिंपल सा इंसान है जिसे ये अफ्रीका की ये जो सोसाइटी है वो बड़ी अच्छी लगती है। लेकिन लुइस जो है वो खुश नहीं है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ के लोगों से उसकी बनती नहीं है और जो हाई क्लास लोग हैं उसमें इसे एक्सेप्ट नहीं किया जाता, क्योंकि इसका हस्बैंड सिर्फ एक पुलिस ऑफिसर है इसलिए इसे हाई सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं किया जाता और जो अफ्रीका के लोग हैं वो इसे ज़्यादा पसंद करते नहीं हैं। तो ये जो लुइस है ये कह सकते हैं ये बहुत दुखी है।
स्कूबी को इस बात का पता है कि उसकी वाइफ परेशान है, उसे बड़ा बुरा भी लगता है, लेकिन उसके मन में उसके वाइफ के लिए कोई प्यार नहीं है। इन दोनों की एक बेटी थी, कैथरीन नाम था उसका, लेकिन कई साल पहले उनकी डेथ हो गई और उसके डेथ से ही शायद इन दोनों का प्यार जो है वो कहीं ख़त्म हो गया। अब यहाँ बताया जाता है कि लुइस जो है वो एक कैथलिक है। स्कूबी एक कन्वर्ट है, यानी उसने कैथलिक धर्म को अपना लिया है, लेकिन वो भी लुइस की तरह ही बिल्कुल डिवोट है, यानी वो अपने धर्म को फॉलो करता है, जो भी रूल्स हैं उसके धर्म के उन्हें एक्सेप्ट करता है। अब हमें इस नॉवल की शुरुआत में ही बताया जाता है कि स्कूबी के प्रमोशन के कुछ चांसेस रहते हैं, यानी हो सकता है कि वो कमिश्नर बन जाए, लेकिन कुछ समय के बाद हमें पता चलता है कि नहीं, यहाँ की जो पुलिस है उसके ऊपर फ्रॉड और स्मगलिंग का आरोप लगा है और इसलिए स्कूबी की जो प्रमोशन है वो रुक जाती है। अब ये जो लुइस थी उसे बड़ी उम्मीदें थीं कि उसका हस्बैंड प्रमोट होगा, कमिश्नर बनेगा, तो उसे हायर सोसाइटी में एक्सेप्ट किया जाएगा, लेकिन ये सारे प्लान्स जो हैं उसके फेल हो चुके हैं। साथ ही ये जो अफ्रीका की गर्मी और यहाँ की जो ह्यूमिडिटी है वो इससे बर्दाश्त नहीं हो रही। तो ये जो लुइस है ये स्कूबी से कहती है कि एक काम करो, मुझे साउथ अफ्रीका भेज दो, मैं वहीं रहूँगी और जब तुम रिटायर हो जाओगे तो तुम भी मेरे पास आ जाना, ठीक है, यहाँ पर मैं नहीं रह पा रही हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ। स्कूबी इस बात को एक्सेप्ट कर लेता है और कहता है कि ठीक है, मैं कोशिश करूँगा, पर पहले तुम मुझे पैसे जमा करने दो, मेरे पास पैसे हो जाएं फिर मैं तुम्हें साउथ अफ्रीका भेज दूँगा। अब यहाँ पर एंट्री होती है एक दूसरे इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर की, जिसका नाम है विल्सन। ये विल्सन इस शहर में आया है और इस सोसाइटी में ये घुलने मिलने लगता है। आगे चलकर हमें स्टोरी में बताया जाता है कि ये विल्सन जो है ये एक इंस्पेक्टर और साथ ही एक स्पाई, एक जासूस है, जो कि सरकार की तरफ से भेजा गया है कि पुलिस डिपार्टमेंट पर ये जो स्मगलिंग का आरोप लगा है उसकी जांच करे वो। लेकिन ये विल्सन जो है ये इस बारे में किसी को नहीं बताता। अब हमें विल्सन के बारे में बताया जाता है कि इसे भी पोइट्री का बड़ा शौक़ है, लेकिन इसे लगता है कि इसके कॉलीग्स इसे एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसका मजाक उड़ाएंगे, इसलिए ये किसी को ये बात नहीं बताता। लेकिन जब इसकी मुलाकात लुइस से होती है तो ये देखता है कि इन दोनों में काफ़ी सारी कॉमन चीज़ें हैं, यानी दोनों को ही पोइट्री पसंद है और इस तरह से उनके बीच में एक दोस्ती बनती है। ये दोस्ती धीरे धीरे प्यार बन जाती है, यानी विल्सन जो है उसे लुइस से प्यार हो जाता है, लेकिन लुइस जो है वो उसके अफेक्शन को डिक्लाइन कर देती है, यानी उससे शादी करने के लिए, उससे प्यार करने के लिए मना कर देती है।
ये जो स्कूबी है, इसकी ड्यूटीज़ में एक और काम शामिल है और वो ये है कि जो लोकल पैसेंजर शिप्स गुजरते हैं, उसकी जांच इसे करनी होती है कि उससे कोई तरह के डायमंड स्मगल तो नहीं किए जा रहे हैं और ऐसा कभी नहीं होता, उसने आज तक कभी भी कोई डायमंड नहीं पकड़े हैं। तो इसी तरह एक और जहाज़ गुजरता है जिसका नाम होता है एस्पेरांका। ये जहाज़ जब गुज़र रहा होता है तो स्कूबी इसे भी रोकता है और इसकी भी जांच करता है। तो उस जहाज़ पर जो स्टीवर्ड रहता है वो कहता है कि कैप्टन के क्वार्टर में कुछ है, कैप्टन छिपाता है हमसे। और यहाँ स्कूबी को लगता है कि ज़रूर ही कोई ऐसी चीज़ होगी जो उसे अपने कब्ज़े में लेनी चाहिए। लेकिन जब वो कैप्टन को धमकी देता है तो उसे कैप्टन के पास से एक लेटर मिलता है जो उसकी बेटी उसे लिखती है ये कहकर कि वो वापस आ जाए। ये जो कैप्टन है ये कहता है कि मैं आपको पैसे दे रहा हूँ, वन हंड्रेड पाउंड्स दे रहा हूँ, आप मुझे वो लेटर दे दीजिए। लेकिन जो स्कूबी है वो उस लेटर को बर्न कर देता है और साथ ही कोई रिपोर्टिंग नहीं करता है अपने सीनियर्स को। अब स्कूबी जो है उसे एक आइलैंड टाउन विज़िट करना पड़ा। वहाँ एक प्रॉब्लम हुई है। प्रॉब्लम ये हुई है कि वहाँ का जो लोकल इंस्पेक्टर था जिसका नाम था पेम्बर्टन, उसने सुसाइड कर लिया। और सुसाइड का कारण ये उसने एक नोट में लिखा कि उसके ऊपर कुछ कर्ज था और उसने वो पैसे नहीं दे पाए, यानी उसके पास पैसे नहीं थे कि वो रिटर्न कर सके। स्कूबी ने जांच शुरू की और उसका शक जो है एक सीरियन आदमी पे गया जिसका नाम था यूसुफ। ये जो यूसुफ था ये एक ब्लैक मार्केटर था। तो जब यूसुफ से पूछताछ की गई तो उसने साफ-साफ मना कर दिया कि इन सभी चीज़ों में उसका कोई हाथ नहीं है। लेकिन स्कूबी जो है उसे यूसुफ पे पूरा शक है। उधर जो यूसुफ है वो स्कूबी को उल्टा कहता है कि मैं आपको एक बात बताता हूँ आपके भले के लिए, और वो ये कि एक नया इंस्पेक्टर आया हुआ है इस तरह की स्मगलिंग के काम पर नज़र रखने के लिए, इसलिए आप बच के रहिएगा। तो स्कूबी कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, कोई नहीं आया है मुझे, वरना इसके बारे में पता होता। लेकिन ऐसा सच है, एक आदमी आया हुआ है और वो कौन है तो विल्सन। अब बताया जाता है कि स्कूबी रात में जब सोता है तो उसे सपने बड़े अजीब आते हैं। उसे ऐसे सपने आते हैं मानो वो भी पेम्बर्टन के सिचुएशन में हो और साथ ही उस वो भी वैसा ही एक नोट लिख रहा हो। लेकिन जब वो उठता है तो वो डिसाइड करता है कि वो ऐसा कभी नहीं करेगा। वो इसलिए क्योंकि वो एक कैथलिक है और सुसाइड करना सबसे बड़ा सिन माना जाता है, इटर्नल डैमनेशन मिलेगी, इसलिए वो कभी सुसाइड नहीं करेगा।
अब चूँकि स्कूबी ने लुइस को प्रॉमिस किया था कि वो उसे साउथ अफ्रीका भेजेगा तो वो पैसे अरेंज करने की कोशिश करता है, लेकिन जो बैंक है वो उसे लोन देने को तैयार नहीं है। तो वो यूसुफ से पैसे लोन लेता है। वो पहले लेना तो नहीं चाहता है, लेकिन यूसुफ जो है वो उसे एक सही इंटरेस्ट पर पैसे लोन दे रहा है तो वो यूसुफ से पैसे एक्सेप्ट कर लेता है और लुइस को साउथ अफ्रीका भेज देता है। अब जब ये लुइस चली जाती है, उसके कुछ समय बाद एक शिपरेक होती है, यानी एक जहाज़ जो है वो समुंदर में डूब जाता है और उस जहाज़ में जितने भी लोग होते हैं उसमें से बहुत कम ही बच पाते हैं। उस जहाज़ में जो लोग बचे होते हैं वो किसी तरह किनारे तक पहुंचते हैं जहां पर स्कूबी है, और वहां पहुंचने के बाद उन लोगों को बचाया जाता है। उन बचने वाले लोगों में एक 19 ईयर ओल्ड वुमेन है जिसका नाम है हेलेन रॉल्ट, जो कि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। वो उसके बारे में हमें बताया जाता है कि जब उसने जहाज़ चढ़ा था उससे पहले उसकी शादी हुई थी और जब ये जहाज़ डूबा तो उसमें उसके हस्बैंड की डेथ हो गई, तो अब वो एक विडो हो चुकी है। अब कुछ समय बीतता है और ये जो स्कूबी है उसकी दोस्ती जो है वो हेलेन रॉल्ट से हो जाती है और धीरे धीरे ये जो दोस्ती है ये एक लव अफेयर में बदल जाती है। अब ये जो लव अफेयर है ये एक सिन है, क्योंकि स्कूबी जो है वो एक कैथलिक है तो उसके लिए ये एक सिन है, एक पाप है, लेकिन वो फिर भी हेलेन को बहुत पसंद करता है, उससे प्यार करता है। तो वो एक लेटर लिखता है हेलेन को जिसमें वो सब कुछ बताता है कि कितना वो उससे प्यार करता है। लेकिन ये जो लेटर है ये गलती से हेलेन के पास जाने की जगह यूसुफ के पास चला जाता है और ये जो यूसुफ है ये स्कूबी को ब्लैकमेल करना शुरू कर देता है कि आप मेरा एक डायमंड का जो पैकेज है वो उस एस्पेरांका जहाज़ के थ्रू भेजिए, वरना मैं आपके बारे में सबको बता दूंगा कि आप एक कैथलिक हैं और आपका लव अफेयर चल रहा है। अब ये सब चल ही रहा होता है कि इसी बीच उसे एक टेलीग्राम मिलता है, स्कूबी को एक टेलीग्राम मिलता है उसकी वाइफ लुइस से। लुइस कहती है कि मैंने साउथ अफ्रीका आकर गलती की, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊँगी और इसलिए मैं वापस आ रही हूँ। अब ये जो हेलेन है ये वैसे ही स्कूबी पर बड़ा नाराज़ रहती है कि तुम अपनी वाइफ को छोड़ नहीं रहे हो, हमेशा कहते हो कि हम हमारे बीच ये जो अफेयर है ये एक सिन है, तुम्हारे रिलीजन में इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता और अब तुम्हारी वाइफ भी लौट कर आ रही है, तो ज़रूर ही तुम अब मुझे भूल जाओगे, मुझसे अब तुम प्यार नहीं करोगे। लेकिन स्कूबी जो है वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि नहीं, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
अब जब ये लुइस लौट कर आती है तो ये अपने हस्बैंड से ज़िद करती है कि इतने दिन हो गए, तुम चर्च भी नहीं जाते थे और अब मैं वापस आ गई हूँ तो हमें चर्च जाना चाहिए, मास अटेंड करनी चाहिए, ये जो भी चीज़ें होती हैं चर्च में हमें वो सब करना चाहिए। लेकिन ये जो स्कूबी है इसे बहुत ज़्यादा गिल्ट फील हो रही है, तो इसे समझ में नहीं आ रहा कि ये आखिर चर्च कैसे जाए। तो ये क्या करता है, ये चर्च जाता है और जो प्रीस्ट होते हैं चर्च के उसके पास जाकर अपने सिंस कन्फेस करता है कि मैं एक कैथलिक हूँ, फिर भी मैंने क्या किया है, एडल्टरी की है, मेरा एक लव अफेयर रहा है जो कि एक्स्ट्रा मैरिटल है, तो मुझे अब क्या करना चाहिए। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ ये है कि मैंने ये सारी गलतियाँ की, मुझे पता है, लेकिन मुझे बुरा नहीं फील हो रहा, मुझे अपने किए हुए पापों पर कोई दुख नहीं है, मैं अभी भी हेलन से प्यार करता हूँ। जो प्रीस्ट होते हैं वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे लिए प्रे करूँगा और तुम कोशिश करो कि तुम भगवान के बताए रास्ते पर चलो, जो रास्ता चर्च कहता है उस रास्ते पर चलो। लेकिन ये जो स्कूबी है ये और भी ज़्यादा कंफ्यूज हो चुका है। अब यहाँ ये सारी चीज़ें चल ही रही होती हैं कि एक और प्रॉब्लम हो जाती है, और वो ये होती है कि एक बार स्कूबी जो है वो हेलेन से मिलने जगह जाता है। ये जो हेलेन है ये स्कूबी से कहती है कि मुझे पता है मैं तुम्हारे लिए प्रॉब्लम हूँ, तुम्हें और तुम्हारी वाइफ को परेशान कर रही हूँ, तो मैंने डिसाइड किया है कि मैं यहाँ से चली जाऊँगी, इस शहर को छोड़कर चली जाऊँगी, तो तुम भी अच्छे से रह सकोगे। लेकिन ये जो स्कूबी है कहता है कि नहीं मैं कुछ करूँगा, तुम टेंशन मत लो, तुम मत जाओ। और इन दोनों के बीच में प्रॉब्लम ये हो जाती है कि एक लड़का रहता है जिसका नाम है अली, और वो स्कूबी के घर में नौकर का काम करता है। वो शायद इन दोनों को गले मिलते हुए देख लेता है। अब ये जो स्कूबी है इसे बड़ा टेंशन हो जाता है कि अली ने इन दोनों को साथ में देख लिया, तो ये जाकर यूसुफ से कहता है कि मैंने ऐसा देखा है, पता नहीं अब क्या होगा, कहीं अली सबको बता न दे। तो ये जो यूसुफ है ये अली को मरवा देता है। वो अली जो पंद्रह साल से स्कूबी के यहाँ काम कर रहा था, और ये साबित कर देता है कि कुछ लोकल टीनेजर बॉयज़ से उसका झगड़ा हो गया था। तो ये जो अली की डेथ होती है ये भी स्कूबी के ऊपर एक प्रॉब्लम, एक प्रेशर बन जाती है कि एक आदमी की जान चली गई, उसका भी कारण जो है वो मैं था। अब ये जो स्कूबी है ये परेशान हो चुका है, इसने कई सिंस किए हैं, इसकी वजह से किसी की जान चली गई, इसने स्मगलिंग कर लिया, एडल्ट्री कर ली, और अब अपने आप से, अपनी लाइफ से ये पूरी तरह से कह सकते हैं परेशान हो चुका है, सैड हो चुका है, और इसके सामने सिर्फ एक ही रास्ता है और वो है डेथ यानी मौत। अब ये जीना नहीं चाहता, इसके जीने की जो इच्छा है वो ख़त्म हो चुकी है। तो ये एक प्लान बनाता है।
वो ये कि इसे हमेशा से थोड़ी प्रॉब्लम रही है, थोड़ी सिकनेस रही है और ये जानबूझकर ऐसी एक्टिंग करता है कि इसकी सिकनेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तबीयत इसकी बहुत ख़राब हो गई है। तो जो डॉक्टर है, इसका फ्रेंड है, वो उसे कुछ स्लीपिंग पिल्स देता है ताकि वो रात को आराम से सो सके तो शायद उसकी तबीयत सही रहेगी। लेकिन ये क्या करता है, ये स्लीपिंग पिल्स रोज़ रात को लेने की जगह हर एक डोज़ को बचा कर रख लेता है ताकि जब वो एक बार में इसे खाए तो उसका इफ़ेक्ट हो और इसकी डेथ हो जाए। और एक रात ये विस्की के साथ वो सारी स्लीपिंग पिल्स खा लेता है और इसकी डेथ हो जाती है। अब चूँकि सब जानते थे कि इसकी तबीयत पहले से ख़राब रहती थी तो किसी ने भी इसकी डेथ को सुसाइड नहीं माना। लेकिन धीरे धीरे बहुत समय के बाद जो है लोगों का शक बढ़ने लगा। वो इसलिए क्योंकि लुइस जो थी उसे पता था कि स्कूबी का एक लव अफेयर चल रहा है और इसीलिए वो लौट कर आई थी। दूसरी तरफ ये जो विल्सन था, इसने जब स्कूबी की डायरी को पढ़ना शुरू किया तो उसने देखा कि स्कूबी ने अपनी डायरी में अलग से कुछ एंट्रीज़ की हैं, यानी कुछ वर्ड्स जो हैं वो अलग से ऐड किए हैं कि आज मेरी तबीयत ख़राब थी, मेरे सीने में दर्द था, इस तरह की बातें अलग से ऐड की हैं ताकि लोगों को लगे कि उसे काफ़ी समय से परेशानियां थी और इसलिए उसकी डेथ हुई। और ये बात जब वो लुइस को दिखाता है तो लुइस तुरंत ही समझ जाती है कि उसके हस्बैंड ने सुसाइड किया था। अब उधर हेलेन के बारे में भी बताया जाता है कि हेलेन के लिए उसने सुसाइड किया था तो उसने ये सोचा था कि हेलेन उससे फ्री हो जाएगी, अपनी लाइफ में आगे बढ़ेगी, लेकिन हेलेन भी बिल्कुल वैसी ही लाइफ अभी भी जी रही है। ये जो लुइस है ये चर्च जाती है और जाकर चर्च के उस प्रीस्ट से बात करती है जिसके सामने स्कूबी ने सब कुछ कन्फेस किया था। वो जाके कहती है कि स्कूबी एक बैड कैथलिक है क्योंकि उसने जो सारे क्राइम्स किए वो तो ठीक है, सिन किए, लेकिन उसने सुसाइड कर लिया जो कि इटर्नल डैमनेशन है, सबसे बड़ा पाप है। तो इस पर जो फादर हैं, जो प्रीस्ट हैं, वो लुइस को समझाते हैं कि तुम जज मत करो कि स्कूबी के दिल में क्या था। जो चर्च के रूल्स होते हैं वो ये नहीं डिसाइड करते कि किसी इंसान की किस्मत में क्या है, कि मरने के बाद उसका क्या होगा। जो भी हो, मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि स्कूबी के दिल में भगवान के लिए प्यार था और जितना प्यार वो भगवान से करता था उतना वो किसी से भी नहीं करता था, खुद से भी नहीं। और यहाँ पर ये नॉवेल ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये थी Graham Greene की novel the heart of the matter. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।